नमः पार्वति पते हारा हारा महादेव UPKCM योगी आधित्यनाजी उपमुख मंत्री त्रिमान केश्व प्रसाद मौरिय गुजरात विदान सभा के अध्यक्ष़ और बनास्प डेरी के चैर्मेन और आज मिशेश रुपसे किसानों को बेट स्वगा देने के लिए आये हुए स्रिमान संकर भाई चौदरे राज्य के मंत्री परिशत के सदस्च विदाय गण अन्य महानुभाव और बनारस के मेरे परिवार जनो बाबा शीव के पावन धर्ती पर आप सब कासी के लोगन के हमार प्रणामबा मेरी काची के लोगों के इस जोश ने सर्दी के इस काक कहल जाला बनारस में जिया रजा बनारस अच्छा शुरुआत में हमें एक थे शिकायत है कासी के लोगन से कहीं हम आपन शिकायत कहीं हम आपन शिकायत ये साल हम देव दिपाली पर यहां ना रहिला और एदा पारी देव दिपाली पर कासी के लोग सब मिलकर रिकॉर्ड तोड़ देलन आप सब सोच रहे होंगे कि जब सब अच्छा हुआ तो मैं शिकायत क्यों कर रहा हूं मैं शिकायत इसलिए कर रहा हूं क्योंकि दो साल पहले जब मैं देव दिपाली पर यहां आया था तो आपने उस समय के रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया अब घर का सदस्य होने के नाते मैं तो सिकात करूंगा ही क्योंकि आपकी ये मेहनद देख लेक लिए मैं इस बार यहां था नहीं इसमार जो लोग देव दिपाली के अदभूत द्रश्य को देख कर आये विदेश के मेहमान भी आये थे उन्होंने दिल्ली में मुझे पूरा हाल बताया था जी ट्वेंटी में आये मेहमान हो या बनारस आने वाला कोई भी आती थी जब वो बनारस के लोगों की प्रसंसा करते हैं तो मेरा भी माथा उंचा हो जाता है कासी वासियों ने जो काम कर दिखाया है जब दुनिया उसका गवरोगान करती है तो सबसे ज़्यादा खुशी मुझे होती है महादेव की कासी की मैं जितनी भी सेवा कर पाऊँ वो मुझे कम ही लगता है मेरे परिवार जनो जब कासी का विकास होता है तो यूपी का विकास होता है और जब यूपी का विकास होता है तो देश का विकास होता है इसी भाव के साथ आज भी यहां करीब 20,000 करोड रुपिये के विकास कारियों का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है बनारस के गाउँ में पीने के पानी की सप्लाई हो B.H.U. ट्रॉमा सेंटर में क्रिटिकल केर यूनिट हो सडक, बिजली, गंगा घाट, रेलवे, एरपोर्ट, साउर उर्जा और पैट्रोलियम जैसे अनेक शेत्रों से जुड़े प्रोजेक्ट हो ये इस शेत्र के विकास की गति को और तेज करेंगे कल शाम ही मुझे काशी, कन्याकुमारी, तमिल संगरम, ट्रेन को भी हरी जंडी दिखाने का आउसर मिला था आज वारा नसी से दिल्ली के लिए एक और वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन शुरू हुई है आज से मव, दोहरी गाट ट्रेन भी शुरू हो रही है ये लाइन चालू हो जाने से दोहरी गाट के साथ ही बढ़हल गंड, हाटा, गोला गगहाता सभी लोगों को फाइदा होने वाला है इन सभी विकास कारियों के लिए मैं आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे परिवार जनो, आज काशी समेट सारा देश विक्सीद भारत के निर्माण के लिए प्रतिबद्ध है विक्सीद भारत संकल्प यात्रा हजारों गावों, हजारों शहरों में पहुँच चुकी है करोडों लोग इस यात्रा से जुड़ रहे हैं यहां काशी में मुझे भी विक्सीद भारत संकल्प यात्रा का हिस्सा बनने का आउसर मिला है इस यात्रा में जो गाड़ी चल रही है उसको देशवासी मोधी की गारंटी वाड़ी गाड़ी बुला रहे हैं आप सब लोग मोधी का गारंटी जाने लाना हमारा प्रयास है कि भारत सरकार ने गरीब कल्यान की जन कल्यान की जो भी योजनाय बनाई है उनसे कोई भी लाभारती बंचीत न रहे पहले गरीब सरकार के पास विदाओं के लिए चक्कर लगाता था अब मोधी ने कह दिया है कि सरकार खोद चल कर गरीबों के पास जाएगी और इसलिए मोधी की गारंटी वाली गाड़ी एक दम सुपर हीट हो गई है काशी मैभी हजारों नए लाभारती सरकारी योजनाओं से जुड़े हैं जो पहले बंचीत थे किसी को आयुश्मान कार्ड मिला है किसी को मुक्त राशनवाला कार्ड मिला है किसी को पक्के आवास की गारंटी मिली है किसी को नल से जल का कनेक्शन मिला है किसी को मैप मुप्त गैस कनेक्शन मिला है हमारी कोशिद है कि कोई भी लाभार्ती बंचीत ना रहे सब को उसका हक मिले और इस अभियान से सबसे बड़ी चीज जो लोगों को मिली है वो है विश्वास जिने योजनाओं का लाभ मिला है उन्हें ये विश्वास मिला है कि उनका जीवन अब और बहतर होगा जो बंचीत थे उन्हें ये विश्वास मिला है कि एक ना एक दिन उन्हें भी जरूर योजनाओं का लाब मिलेगा इस विश्वास ने देश के इस विश्वास को भी बड़ाया है कि साल 2047 तक भारत विख्षित होके रहेगा और नागरीकों को दो लाब जो होता है होता है मुझे भी लाब होता है मैं दो दिन से ये संकल प्यात्रा में जा रहा हूँ और मेरा जो नागरीकों से मिलना होता है कल मैं गया स्कूल के बच्चों से मिलने का मोका मिला क्या आत्मविश्वास था कितनी बढ़िया कविताएं बोल रही थी बच्चियां पूरा विज्ञान समझा रही थी और इतने बढ़िया तरीके से आंगंडवाडी के बच्चे गीत गा करके स्वागत कर रहे थे मुझे इतना सुख मिलता सा देख करके और आज अभी यहीं एक बैन अमारी चंदा देवी का मैंने भाषन सुना इतना बढ़िया भाषन था याने मैं कहता हूं बड़े बड़े लोग भी ऐसा भाषन ने कर तकते साहरी चीजे इतने बारिक से वह बता रही थी और मैंने कुछ सवाल पूछे उन सवालों का जबाब भी और वो हमारी लगपती दिदी है और जब मैंने उनको कहा का अब लगपती दिदी बन गई तो उनने कहा कि साहब यह तो मुझे बोलने का मोका मिला है लेकिन हमारे समू में तो और भी तीन-चार बहिने लगपती हो चुकी है और सब को लगपती बनाने का संकल पर किया है याने इस संकल पर यात्रा से मुझे और मेरे सभी साथियों को समाज के भीतर कैसी शक्ति पड़ी हुई है एक से बढ़कर एक सामर्थवान हमारी माताए, बहने, बेटियां, बच्चे कितने सामर्थव से भरे हुई है खेल कुद में कितने होचियार है ज्ञान की इस परदाओं में कितने तेज है ये सारी बाते खुदे देखने की, समझने की, जानने की, अनुभाव करने की ये सबसे बड़ा आउसर मुझे संकल्प यात्रा ने दिया है और इसलिए सारवजनिक जीवन में काम करने वाले हरे को मैं कहता हूँ ये विक्सीद भारत संकल्प यात्रा ये हम जैसे लोगों के लिए एजुकेशन की चलती फिरती उनिवर्सिटी है हमें सिखने को मिलता है मैं दो दिन में इतना सिखा हूँ इतनी चीजे समझा हूँ आत्म मेरा जीवन धन्य हो गया है मेरे परिवार जिनो कहल जाला काशी कब हूना चाड़िये विश्वनात दरबार हमारी सरकार काशी में रिहाईस आसान बनाने के साथ ही काशी को जोड़ने के लिए भी उतनी ही महनत कर रही है यहां गाम हो या फिर सहरी खेत्र कनेक्टिविटी की बहतरीन सुभिधाय बन रही है आज जिन प्रोजेश का सिलान्यास और लोकारपन यहां हुआ है इससे काशी के विकास को और गती मिलेगी इनमें यहां आसपास के गाम को जोड़ने वाली अनेक सडके भी है शिवपूर, फुलवरिया, लहरतारा मार्ग और रोड ओवर ब्रीज के निर्मान से समयव और इंधन दोनों की बचत होगी इस परियोजना से सहर के दक्षिन हिस्से से बाबतपूर एरपोर्ट जाने वाले लोगों को भी बहुत मदद मिलेगी मेरे परिवार जनो आधुनिक कनेक्टिविटी और सुंदरी करन से क्या बदलाव आता है यह हम काशी में देख रहे है आस्था और आध्यात्म के महत्वपुन केंदर के रुप में काशी का गवरव दिन प्रती दिन बुलंद होता जा रहा है यहाँ परियतन का भी लगातार विस्तार हो रहा है और परियतन से काशी में रोजगार के हजारों नए आउसर भी बन रहे हैं स्री काशी विश्वनात दाम का भव्य स्वरूप सामने आने के बाद से अब तक तेरा करोड लोग बाबा विश्वनात के दर्शन कर चुके हैं बनारस आने वाले स्रत धालूओं और परियतकों के संख्या लगातार बढ़ रही है और जब परियतक आता है ना तो कुछ न कुछ देख करके जाता है हर परियतक 100 रुपया 200 रुपया 500 रुपया 5000 पांच अजार जिसकी जितनी तागत तो काश्ची में खर्च करता है तो पैसा आपी के जेब में जाता है आपको याद होगा लाल के लिए से मैंने कहा था कि हमें पहले अपने देश में कम से कम 15 शहरों में गुमना चाहिए 15 जगा पे जाना चाहिए और फिर कहीं और के बारे में सोचना चाहिए मुझे अच्छा लगा कि जो लोग पहले सिंग अपूर या दुबई जाने की सोचते थे वो अब अपना देश देखने के लिए जा रहे हैं बच्चों को कह रहे हैं तो जाओ अपना देश देखकर क्या हो जो पैसा वो विदेश में खर्च करते थे वो अपने ही देश में खर्च हो रहा है और भाई यो बहनों जब परियतन बढ़ता है तो हर कोई कमाता है बनारज में भी टूरिस आ रहे हैं तो होटल वेवसा ही कमा रहे हैं बनारज में आने वाला हर टूरिस यहां के टूर टैक्सी ओपरेटर को, हमारे नावीकों को, हमारे रिक्षावालों को, कोईन कोई कमाई करा देता है, या तूरिजम बढ़ने से छोटे बढ़े सभी दुकानदारों को जबर्ज़त फायना मिला है, आचा एक बात बतावा, एक बात बतावा, गदोलिया से लंका तक, तुरिश्टर का संख्या बढ़ल हो कि नहीं, साथियों काशी के लोगों की आए बढ़ाने के लिए, यहाँ पर परिया टकों को अधिक स्विधाय देने के लिए, हमारी सरकार लगातार काम कर रही है, आज वारा नसी में, स्मार्ट सिटी मिशन के तहट, युनिपाइट टुरिश्ट पाथ सिस्टम काशी दर्शन का भी शुवारम किया गया है, इससे अब यहाँ अलग-अलग जग़ों में जाने के लिए, परिया टकों को अलग-अलग तिकट लेने की जरुवत नहीं होगी, एक पास से ही हर जग़ एंट्री सम्भव हो पाएगी, साथियों, कासी में कहां क्या देखना है, कासी में खाने-पिने की मशूर जगएं कौन सी है, यहां मनोरंजन और एतियासिक महत्व की जग़ कौन सी है, ऐसी हर जानकारी देश और दुनिया को देने के लिए, वारानसी की टूरिस वेबसाइट काशी को भी लॉंच किया गया है, अब जे बाहर चे आवेला, ओके थोड़ी पता है कि यी मलईयों के मौसम हो, जाड़ा के धूप में चुड़ा मतर का अनन्द, कोई बहरी कईसे जान पाई, गदवलिया के चाट होए, या रामनगर का लस्षी, इस सब जानकारी अब काशी वेबसाइट पर मिल जाई, साथियों, आज गंगाजी पर अने गाटों के नमिलनी करण का काम भी शुड़ू आए, आधुनिक बद सेल्टर हो, या फिर एरपोर्ट और रिल्वे स्टेशन में बन रही आधुनिक स्विविदाए, इससे वारण से आने वालों का अनुभव, और बहतर होगा, मेरे परिवार जनो, आज काशी शहीत देश के रेल कनेक्टिविटी के लिए भी बहुत बड़ा दिन है, आप जानते हैं कि देशवें रेल वे की गती बढ़ाने के लिए बहुत बड़ा अभियान चल रहा है, माल गाड़ियों के लिए इस्टन और वेस्टन देडिकेटेट फ्रेट कोरिडोर बन जाने से रेलिवी की तस्वीरी बदल जाएगी, इसी कड़ी में आठ पंडित दिन्दायल उपाद्याय जंक्षन और न्यू भावपूर जंक्षन के बीच के खंड का लोकारपन हुआ है, इससे पूर्वी भारत से यूपी के लिए कोईला और दूसरा कच्चा माल आना और आसान हो जाएगा, इससे काशी छेत्र के उद्योगों में बने सामान को, किसानों की उपच को पूर्वी भारत और विदेशों में बेजने में भी बहुत मदद मिलेगी, साथियों, आज मनारस रेल इंजिन कारखाने में निर्मेट, दस हजारवा इंजिन का भी संचानन हुआ है, ये मेक इन इंडिया, मेक फर्द वर्ल्ड के प्रती, हमारी प्रतिवर्द्दता को ससक्त करता है, यूपी के अलग-अलग हिस्थों में आउद्योगी करण को बल मिले, इसके लिए सस्ती और परियाप्त बिजली और गैस दोनों की उपलब्दता जरूरी है, मुझे खुसी है कि डबल इंजिन सरकार के प्रयासों से यूपी साओर उर्जा के एक सेत्र में तेज गती से प्रगति कर रहा है, चित्रकुट में आठ सो मेगावर्ट छमता का साओर उर्जा पार्क यूपी में परियाप्त बिजली देने के हमारी प्रतिबद्धता को ससक्त करेगा, इससे रोजगार के भी अनेक अवसर बनेंगे और आसपास के गावों के विकास को भी गती मिलेगी, और सौर उर्जा के साथ साथ, पूर्वी उत्तर प्रदेश में पैट्रोलियम से जुड़ा ससक्त नेटवर्ग भी बनाया जा रहा है, देवरिया और मिर्जापूर में जो ये सुविदाएं बन रही है, इससे पैट्रोल, डीजल, बायो सिएंजी, इथेनॉल की प्रोसेसिंग में भी मदद मिलेगी, मेरे परिवार जनों, विक्सीद भारत के लिए देश की नारी शक्ति, युवा शक्ति, किसान और हर गरीब का विकास होना, बहुत जरूरी है, मेरे लिए तो, यही चार जातियां ही, सबसे बड़ी जातियां है, ये चार जातियां ससक्त हो गई, तो पुरा देश ससक्त हो जाएगा, इसी सोच के साथ, हमारी सरकार, किसानों के हितों को सर्वच्च प्रात्विक्ता दे रही है, पी एम किसान सम्मान निदिये माध्यम से, देश के हर किसान के बैंक खाते में, अब तक 30,000 रुपिज जमा कराये जा चुके, जिन छोटे किसानों के पास, किसान क्रेडिट कार्ड नहीं था, उन्हें भी ये सुविदा दी जा रही है, हमारी सरकार, प्राकृतिक खेती पर बल देने के साथ ही, किसानों के लिए आधुनिक ववस्ता भी बना रही है, अभी जो विक्सित भारत संकल प्रयात्रा चल रही है, उसमें सभी किसान, ड्रोन को देखकर बहुत उत्साइद हो रहे हैं, ये ड्रोन हमारी क्रशी व्यवस्ता का भविश्य गढ़ने वाला है, इससे दवा हो, फर्टिलाइजर हो, इनका छिड़का और आसान हो जाएगा, इसकी सरकार ने नमो ड्रोन दीदी अभियान भी शुरू किया है, गाउं में लोग उसको नमो दीदी बोलते हैं, इस अभियान के तहट स्वयम सहायता सबूहों से जुड़ी बेहनों को ड्रोन चलाने की ट्रेनिंग दी जा रही है, वो दिन दूर नहीं, जब काशी की बेहन बेटियां भी ड्रोन की दुनिया में दुम मचाने वाली है, साथियों, आप सभी के प्रयासों से बनारस में आधुनिक बनास डेरी प्लान जिसको अमूल भी कहते हैं, कान दिर्मान बहुत तेजी से चल रहा है, और मुझे संकर भाई बता रहे थे, एक आध महिने में काम साइद पूरा भी हो जाएगा, बनारस में बनास डेरी पान्सो करोड रुपिय से ज़्यादा का निवेश कर रही है, ये डेरी यहाँ गउ सववर्धन का भी अभ्यान चला रही है, ताकि दुद का उत्पादन और बड़े, बनास डेरी किसानन बदे, बरदान साबित भैलु हो, लखनव और कानपूर में बनास डेरी के प्लांट पहले से चल रहे हैं, इस साल बनास डेरी ने यूपी के चार हजार से ज़्यादा गावों के किसानों को एक हजार करोर रुपिय से ज़्यादा का भुक्तान किया है, यहाँ इस कारकम में और एक बड़ा काम हुआ, लाबास के तोर पर बनास डेरी ने आज रुपी के डेरी किसानों के बैंक खातों में, सो करोर रुपिय से ज़्यादा जमा कराए हैं, मैं यह लाब पाने वाले सभी किसानों को बहुत-बहुत बदाई देता हूँ, मेरे परिवार जनों, विकास की यह अम्रद्धारा, जो काशी में बह रही है, वह इस पूरे क्षेत्र को नई उंचाई पर ले जाएगी, दसकों से पुरवान चल का यह पूरा इलाका बहुत उपेख्षित रहा है, लेकिन महदेव के आजिजवाद से, अम्मोदी आपकी सेवा में जुटा है, अपसे कुछ महिने बादी देश भर में चुनाव है, और मोदी ने देश को गारंटी दिये, कि वो अपनी तीसरी पारी में भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाएंगे, ये गारंटी अगर आज देश को को दे रहा हूं, तो इसका कारण आप सभी है, झालाएंगे!